यह नहीं है मेरी पास नहीं है कि मैं आपसे भी सेयर करूं और एक मुस्कान के साथ मैं आपके साथ वो लेके मैं पिक्चर Olip और अपने पास रखूं नहीं है मैं आगे के लिए बदलाव के लिए ही चाहती है और यह अपना राय है, मेरे दिल का राय है, जो मैं दर्द से गुजर रही है हम तो अपने दर्द में, अपने गम में, अपने बेटे के लिए सब कुछ कर रहे थे उनका चल रहा था, प्लाणिंग क्या करना है क्या नहीं टच भी नहीं की ऐसे कर दी, उनके हाथ ही मेरे टच में था, सम्मान थो उनके हाथ में था तो बड़ा फकर होता, लेकिन ऐसा सोभाग नहीं मिला और हम तो छू भी नहीं पाए अच्छा लगा, बेटे के वज़े से हम इतना सम्मान बड़ा मिला, लोग तो ऐसे ही चले जाते हैं, पर एक बेटा जो मेरा करके गया है, उससे बड़ा कुछ होई नहीं सकता, बहुत बड़ा सम्मान था, और बहुत अच्छा लग रहा था, पर कुछ दर्द भी था, और कु कि मेरा बेटा ये करके गया है, इतना बड़ा काम करके गया है, जो चार परिवारों को दुख से बचाया है, अपने परिवार को ना देखते हुए, अपने को ना देखते हुए, उन परिवारों को खुसी देके गया है, इससे बड़ा क्या सम्मान होगा, इससे बड़ा क्य खुसी होगी कि मेरा बेटा इतना बड़ा काम करके गया है। दर्द है कि मेरा बेटा मेरे साथ नहीं है। कई कोई नहीं इसका माप लगा सकते है। और मा का दर्द कोई माप नहीं सकता है जो मा होती है उनको पता है इसका दर्द कितना होता है कोई नहीं इसका माप लगा सकता है एक बड़ी बात है पीटा गया उसके बाद जो सम्मान आपको मिला वो भी आजाब के पास नहीं है नहीं है मेरे पास नहीं है कि मैं आपसे भी सेयर करूँ और एक मुस्कान के साथ मैं आपके साथ ओ लेके मैं पिक्चर भी लो और अपने पास रखूँ ओ नहीं है किसमत में मैं आगे के लिए बदलाओ के लिए ही चाहती हूँ और यह मेरा अपना राय है मेरे दिल का राय है जो मैं दर्दस से गुजर रही हूँ मुझे किसी और पर उंगली नहीं उठाना किसी के पर कोई हक नहीं है पर मैं अपने लिए आवाज उठा सकती हूँ अपने जैसे माओं के लिए आवाज उठा सकती हूं। और मैं हमेसाब बोलती रहोंगी, मुझे कोई रोक नहीं सकता। बहुत प्यार से गई। मम्मी भी उसकी बोली कुछ दिन के लिए मेरे पास रहेगी। वो भी बोली कि मैं कुछ दिन में आ जाऊंगी। मैं कि हाँ कोई बाद नहीं तुम्हारी जब एक्षा है आना जब मेरे पास मन हो रहना मम्मी के पास रहना मन अच्छे से गई कोई कोई इसू नहीं अगर थोड़ी इसू भी होती तो मैं समझ सकती थी कोई इसू भी नहीं इतना प्यार से 13 दिन रहे हम साथ में जो भी बेटे का संसकार हुआ उसमें कुछ लगा ही नहीं कि हम तो अपने दर्द में अपने गम में अपने बेटे के लिए सब कुछ कर रहे थे उनका चल रहा था प्लानिंग क्या करना है क्या नहीं वो जाने वो बेहतर बताएंगे आप एक बढ़ी बात कही जए कि मैंने अउसको भी पता है को मैं उसको भी बोले थी तूमेरा अंस्मान है अंस्मान तो फॉज के लिए बनें उनके लिए काम कर रहे है पर तुम्हारे पास मैं रहंगी क्योंकि मेरा बेटा बोलता था डैड़ी से भी जग्रा करता था ले म मैं जहीं दिमाग में था कि मैं तो तुम्हें ही अंसुमान बोलूँगा तु मेरे लिए अंसुमान है कि बताया जा रहा है, तो मैं आप सम्मान को भी हाथ में ठीक से नहीं पता है। मैं छोड़ा और मेरे हाथ में ही रगया। कोई जोर्जबरजस्ती नहीं, कोई मैं हाथ आगे नहीं बढ़ाई, कोई खीची नहीं। पर उन्होंने सायद इसू बनाया सीयो साहब से और सीयो साहब को बुला के सेयर किये होंगे, अब इनके बीच क्या बात हुई। तो इन्हो मेरे तरफ देखी, तो मैं हाथ फर्ट से ले गई बढ़ाई, पर मैं बस टच, टच भी नहीं की ऐसे कर दी, उनके हाथ ही मेरे टच में था, सम्मान तो उनके हाथ में था। आज बेटे की क्या कुछ यादे मौजूद है, कैसे सुचनी है, कब कुछ चीज़े हैं। एक मार सांस जब तक रहेगी, खतम ही नहीं होगा वो पल बताने में, खतम ही नहीं होगा, कोई उसका नंबर नहीं मैं बता सकती कि इतने दिन में खतम होगा, वो पल कभी खतम नहीं होगा, मैं वही सोचती रहती हूँ, कब क्या किये थे हम, मैं उसको कैसे करती थी, क्या करती थी, वो हर माबाप के लिए बच्चे होते हैं प्यारे लेकिन उन बच्चों में एक बच्चा होता है जो ज़्यादा ही माबाप के लिए होते हैं तो वो सायदू अकेला था देखे जो देश का दूती ये सांतिकालिन सर्बोच बिरता पूरशकार है ये अपने आप में एक आदर्श है और उनकरनी है और हमारे बेटे को मिला वो जिले का पहला खुस नसीब है जिसे ये शम्मान मिला तो हमारी पूरी नसले आए के पूरा खंदान और हमारा चेत्र औ नहीं दूसरी तरफ सम्मान को ना घर लापाने कभी दूटे बिल्कुल है क्योंकि अगर लापाते तो बहतर होता है क्या कहना चाहेंगे सर उसको ले के इसके पीछी क्या चीजें रही और क्या उसमें आपकी राय है चीजें रही हो मैंने पप्लिक डोमेन में बहुत बोल दिया है बहुत जादे इस पे बोलना दुखों को फिर कुरेदना है इक्षा जरूर थी कि हम ले पाएं लेकिन कुछ ऐसी परिस्थिया बनी जिससे कि हम नहीं ले पाए नहीं देख पाए तो मेरा दिली एक्षा जरूर है कि मतलब ऐसा कुछ ने कुछ प्रावदान होना चाहिए जिससे किसी की एक्षाओं के कलियों पे तुसारपात ना हो और किसी को शहादत के गम के साथ साथ कुछी मनाने का भी आउशर मिल सके बेटे को ले करके क्या सूचते हैं किस तरह से चीज़े नहीं और आज के समय क्या है बेटा शायद उसको इस दुनिया से बहुत जल्दी जाना था वो एक अनुपम धरूहर था भगवान के कृती का क्योंकि दो चीजें मैं आपको शेयर करूँ अपनी साधी में वो एक सूट ले करके गया था और माता जी नहीं यह कह दिया कि मेरे बेटे की सिर्वानी बहुत अच्छी थी तो उस पूरे शाधी के फंक्शन में वो सूट नहीं पहना वो जूते और वो सूट पैक हमारे घर वापस आये थी दूसरा उनके बाल कुछ पके हुए थे आप फोटो में देख सकते हैं तो उनकी ममी ने पहले कह दिया था कि मेरे बेटे का बाल बहुत सुंदर लग रहा है तो उस पूरे साधी के जस्न में सब कहके हार गए उन्होंने अपने बाल को रणा नहीं तीसरा वो दाड़ी बहुत प्रेम से रखे थे क्योंकि फोज में कम रखने को मिलता है तो जब आये थे तो उसमें रखे थे और शोक से कि जब जाएंगे तो छेलना पड़ेगा तो मेरे एक भाई ने कहा कि बटा आज दाड़ी चील बहुत आब ही आते हैं अंकल और वो हो रास्ता चुना इस धरा को छोड़ने का वो मुक्ष पे अपना अम्रत्यों का अधिकार शिद्ध करता है और अम्रत्यों पे उनका अधिकार शिद्ध है तो मेरा इतना भाईतिक रूप से कद नहीं कि मैं उनकी आत्मा को सत-सत प्रडाम करता हूं मैं कोई भी उनको साथव बात दे सकूँ है और कोई कामना कर सकूँ, क्योंकि यह शास्थरों में बरनित है, की रार्स्ट पे जो अपने आपको समर्पित करता है,raine सेने मोक्ष को प्राप्त होता है, तो हिंदु ध्र्म में के वलंति उक्षा होती है मोक्ष को को प्राप्त करना मेरी जहां तक जो मानिता है और जो धर्मों में थोड़ी सी लगाओ के कारण जानकारी है तो मुक्ष पे उनका अधिकार सिध है इसलिए उस महान आत्मा को सबस्त प्रणाम करता हूँ और मैं यह नहीं काम ना कर सकता कि उनकी आत्मा को सांती मिले वो तो परम सांती में बलीन हो चुके है अधिकार था क्योंकि उनको बहादर बनाने के क्रम में माता पिता परिवार परवरिस उनके गुरू उनके मित्र सब के अपना अपना से हो गए जिसे किसी बेक्तितु का निरूपन होता और निधारन होता है तो पत्नी तो भी पांच महीने से आई थी निसीत रूप से उनका जो गम है वो खाबिलने वाई से लेकिन अगर ऐसा है कि जिस हम आज अगर सुबह सोके उठें तो अपने बेटी की उस पुरसकार को देख पाते है कि ठीक है तो बड़ा फक्र होता लेकिन ऐसा सो भागी नहीं मिला और हम तो छू भी नहीं पाए तो यही कुछ गम थे जो कि सरे बजम हमने अपनी दास्ता क को भया की वरना यह बड़ा खुब्सूरत मंजर नहीं है जिसे की सरे बजम कही जाए उनकी कितने टाइम से उनके टच में थी यह भी बात कही जा रही है तो और उसके बाद क्या कुछ चीज़े नहीं कुछ एड्रेस को ले करके भी बात के बात हैं हाँ उनकी वाइफ जब प्रेम का जो प्रगारता बड़ी होगी उसके बाद वो चले गए और जो भी मुलाकाते रही होगी तो कभी कभार चुटी तो हमारी पास आते थे एक आत बार हो सकता है कि मुलाकात हुई उनके दोस्तों से मिला कि किसी से बादसितिन की कभी कभार होती है कभी उन्होंने पहचान को उस प्रेम को जो प्रेम की पूरता है उसको प्रदत करने के लिए कहा कि हम साधी कर लेते हैं और हमने बड़े धूम धाम से साधी किया और उनके मदर फादर भी यादर रणी है उनने बड़े धूम धाम से साधी किया हम दस फरोरी को साधी किया और जरा भी हमारे प्रयास भी किया, धीरे धीरों उने फोन बंद किया, नंबर हमारे जो पोस्ट पेट के इन के थे, उसी नंबर से प्राइम नंबर से उसको बंद किया, हमारे नंबर को ब्लॉग किया, बादसित करना बंद किया, पूजन में नहीं आई, और राश्टपती भावन में इस तरह तो हमने कहा कि आप अगर उनके CEO साब को कि अगर decorum को maintain करने के लिए आप कहेंगे तो हम जाएंगे भी नहीं माता जी नहीं जाएंगे लेकिन मेरे बेटे के समान को पूरा decorated तरीके से मिलना चाहिए और उन्हें का नहीं नहीं चलिए लेकिन आप के ओल हाथ लगा दीजिएगा तो मेरी पत्नी ने बहुत संकोच के साथ हाथ लगाया और फोटो जब वो हो रहा था गेट के बाहर तभी उन्होंने का कि एक फोटो माता जी के हाथ में हो जाए और मैं वो दुरभागे साली पिता था जो हाथ में भी नहीं ले पाया एक्षा तो बहुत थी और खोल के कम से कम देख लेता बिंगे एक्सफोजी तो कदाचित वो संतोस मिल जाता जो की हर पिता चाहता है और नहीं मिल पाया तो इसका गम जरूर है और हमने ये एक्षा भी की थी कि यहां पे बस्क पे लगाने के लिए दीजिए हम आपको से सम्मान वापस कर देंगे और देना ना देने की बात की प्रकरिया तो लगए उन्होंने कोई जवाब तक नहीं दिया कोई पलट के उनका जवाब नहीं आया और कोई वो नहीं था तो ये जो दर्द था वो बया हुआ जो आज आप देख रहे हैं कि समाज में आया कदाचित ना आता तो बहतर होता हाँ पांस फरवरी दोजार चौबिस को उन्होंने मेरी बेटे का जो पर्मानेंट एड्रेस है देवरिया से वो सिफ्ट करके चेंज कराके और वो चला गया वहां पर मने गली नंबर तीन दीना नगर गुर्दासपूर जब मुझे पता चला प्रेजडेंट वहां पर होट